Hello everyone, स्वागत है आप सबका target ias के यूट्यूब चैनल में। करंट अफेयर की सीरीज़ में हम आज डिस्कस करेंगे महत्वपूर्ण ऑपरेशंस और अभियान के बारे में, जो भारतीय सेनाओं और विभिन्न राज्यों, विभिन्न शासकीय संस्थाओं और अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं द्वारा भी चलाए गए। ठीक है, शुरू करते हैं आज का सेशन। आज है पहला अपना टाइगर ट्रम्प। ठीक है, टाइगर ट्रायम्फ ये जो एक संयुक्त सैन्य अभ्यास था, ये मानव एवं आपदा राहत अभ्यास चलाया गया था भारत और अमेरिकी नौसेना के बीच। इंडियन और यू एस ए की जो नेवी है इसके मध्य विशाखापट्टनम में मानव एवं आपदा राहत अभ्यास, यानी कि यदि कोई आपदा आ जाती है तो दोनों देश की सेनाएं किस प्रकार संयुक्त रूप से आपसी सहयोग के साथ कार्य कर सकती हैं, इस संबंध में ये संयुक्त अभ्यास किया गया था, जिसको नाम दिया गया था टाइगर ट्रायम्फ दो हज़ार उन्नीस। क्लियर। ये दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में ये युद्धाभ्यास विशाखापट्टनम में किया गया था। क्लियर। अगला है अपना सैन्य अभ्यास मित्र शक्ति। मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास भारत एवं श्रीलंका की सेना के मध्य किया गया था। क्लियर। भारत एवं श्रीलंका की सेना के मध्य किया गया था। ठीक है, कब कहाँ किया गया था? पुणे में। मित्र शक्ति ये परीक्षाओं में कई बार आया हुआ है कि मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास किन देश की सेनाओं के मध्य किया जाता है, तो ये संयुक्त सैन्य अभ्यास था। इसमें मिलिट्री यानी कि इंडियन आर्मी ने और श्रीलंकन आर्मी ने हिस्सा लिया था, जो पुणे में आयोजित हुआ था। क्लियर है? ओके। अगला है अपना दिल्ली विश्व पुस्तक मेला। ये इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि अक्सर पुस्तक मेलाओं की थीम परीक्षाओं में पूछी जाती है कि इसका विषय क्या था। तो दिल्ली विश्व पुस्तक मेला दो हज़ार बीस की जो थीम थी वो थी गांधी राइटर्स राइटर, यानी कि लेखकों के लेखक। ठीक है, इस वर्ष दो हज़ार बीस में दिल्ली पुस्तक मेला की थीम थी writers writer that is Gandhi, यानी कि गांधियों गांधी को लेखकों का लेखक कहा गया है। ठीक है, ये भी एक आध बार प्रश्न आया हुआ है कि दिल्ली जो विश्व पुस्तक मेला है, World Book Fair of Delhi, organise किसके द्वारा किया जाता है? तो ये किया जाता है राष्ट्रीय पुस्तक न्यास द्वारा, यानी कि नेशनल बुक ट्रस्ट। ठीक है, नेशनल बुक ट्रस्ट के द्वारा गांधी पुस्तक मेला आयोजित किया जाता है। ठीक है, दोनों पॉइंट आपको दिमाग में रखने हैं। ओके, अगला है अपना ऑपरेशन संकल्प। ऑपरेशन संकल्प ये एक्चुअली चला गया था सिर्फ इंडियन नेवी के द्वारा, यानी कि इंडियन नेवी और स्पेशली जो कोस्ट गार्ड है उसके द्वारा ऑपरेशन संकल्प चलाया गया था नौसेना द्वारा समुद्री सीमा की सुरक्षा के लिए। ठीक है, नौसेना द्वारा समुद्री सीमा सुरक्षा के लिए उस समय जो भारतीय गश्ती चल रहे थे, गश्ती जहाज जो अपने इंडियन ओशन में और इसके अलावा बंगाल की खाड़ी में। तो इनके ये जो मालवाहक जहाज़ हैं इनकी सुरक्षा व्यवस्था के लिए युद्धपोतों और युद्धपोतों में विमानों की तैनाती की गई थी। तो इसे इंडियन नेवी ने नाम दिया था ऑपरेशन संकल्प, ठीक है। तो युद्धपोतों में विमानों की तैनाती की गई थी समुद्री सीमा की सुरक्षा के लिए। क्लियर। तो ये पूरा ऑपरेशन कहलाया था ऑपरेशन संकल्प, इंडियन नेवी द्वारा ये चलाया गया था। क्लियर। तो इसको आप दिमाग में याद रखेंगे। उसके बाद आता है सहयोग काजिन। ये पिछली बार भी परीक्षाओं में आया था। काजिन नाम से स्पष्ट है, जापान, ठीक है। तो ये भारत और जापान की कोस्ट गार्ड यानी कि तटरक्षक सेना के मध्य चलाया गया था। ये सहयोग आ, मतलब कि सहयोग का जो ऑपरेशन चलाया गया था ये एक भारत और जापान की कोस्ट गार्ड पे। यहाँ पे नाम आ रहा है तटरक्षक, जिसको बोलते हैं अपन इंग्लिश में कोस्ट गार्ड, ठीक है। और कोस्ट गार्ड से संबंधित भी एक वन लाइनर प्रश्न हमेशा आता है कि इसकी स्थापना कब हुई थी, ठीक है। तो याद रखेंगे coast guard, Indian coast guard की स्थापना नाइनटीन सेवेंटी एट में हुई थी। ये एक एक्ट आया था नाइनटीन सेवेंटी एट में, तो इसी के तहत भारतीय तटरक्षक सेना यानी कि इंडियन कोस्ट गार्ड की स्थापना हुई थी। क्लियर। तो भारत एवं जापान के मध्य ये जो सैन्य अभ्यास किया गया है सहयोग काजिन, जिसको नाम दिया गया है काजिन ट्वेंटी ट्वेंटी, ठीक है। तो ये दो हज़ार छह के समझौते के तहत भारत और जापान के मध्य एक समझौता हुआ था, उसके तहत ये चलाया जा रहा है। ओके, अगला है अपना ऑपरेशन वनीला। याद रखेंगे कि मेडागास्कर, मेडागास्कर एक आइलैंड है जो इंडियन ओशन में है, ठीक है, और यानी कि हिंद महासागर में जो अपना अफ्रीका महाद्वीप है इसके पूर्वी तट में जिम्बाब्वे देश है, उसी से ये थोड़ी दूर पे है, ठीक है। तो अफ्रीका महाद्वीप के पूर्वी तट पे ये मेडागास्कर जो अपना द्वीप है ये स्थित है। इस पे अभी कुछ दिन पहले तूफान के कारण, ठीक है, डायने नाम का तूफान आया था, एक चक्रवात आया था। चक्रवात डायने के कारण यहाँ पे काफ़ी मानवीय क्षति हुई थी। क्लियर। तो इस मेडागास्कर द्वीप में मची तबाही के लिए सहायता के लिए ऑपरेशन वनीला चलाया गया था भारतीय नेवी द्वारा, यानी इंडियन नेवी द्वारा मेडागास्कर को मानवीय आपदा सहायता उपलब्ध कराने के लिए ऑपरेशन वनीला चलाया गया था, ठीक है। तो ये भी दिमाग में रखेंगे। तो मेडागास्कर जो द्वीप है ये भारतीय इंडियन ओशन में है, हिंद महासागर में है, अफ्रीका महाद्वीप के पूर्वी तट में है। क्लियर। जिम्बाब्वे जो है अफ्रीका महाद्वीप में, उसके जस्ट पूर्व साइड है। क्लियर। ऑपरेशन वनीला, ठीक है, इंडियन नेवी द्वारा चलाया गया था मेडागास्कर में मची तबाही के लिए। क्लियर। डायने चक्रवात से जो तबाही मची थी। ओके, अगला है अपना अजेय वॉरियर, ठीक है। अजेय वॉरियर दो हज़ार बीस ये युद्धाभ्यास किया गया था यू के यानी कि यूनाइटेड किंगडम और भारत के मध्य। अजय वॉरियर दो हज़ार बीस युद्धाभ्यास भारत एवं यूके के मध्य किया गया था और ये पांचवा अभ्यास था। क्लियर, पांचवा युद्धाभ्यास था। अब यहाँ पे एक शब्द आया है यूके, यूनाइटेड किंगडम। आप लोग अक्सर कंफ्यूज रहते होंगे इंग्लैंड और यूनाइटेड किंगडम में, है ना। तो यूनाइटेड किंगडम यहाँ पे चार लगभग लगभग देशों का बना हुआ है जो संयुक्त रूप से कहलाता है, ठीक है। तो इस ब्रिटिश एम्पायर में यूनाइटेड किंगडम जिसको हम यूके बोलते हैं, ये सिर्फ इंग्लैंड का नहीं है, ये भी ध्यान रखेंगे। इसमें पहला तो इंग्लैंड है अपना, ठीक है, उसके बाद है अपना स्कॉटलैंड यूनाइटेड किंगडम में, ठीक है, उसके बाद है अपना वेल्स, ठीक है, वेल्स, और चौथा है अपना नॉर्थर्न आयरलैंड। क्लियर, ये एक आइलैंड है, ठीक है, यूके। तो ये चार देशों को संयुक्त रूप से यूके कहा जाता है। इंग्लैंड पहला, दूसरा स्कॉटलैंड, तीसरा हो गया वेल्स और चौथा हो गया नॉर्थर्न आयरलैंड। क्लियर, ठीक है। तो ये अजय वॉरियर युद्धाभ्यास भारत और यूके के मध्य किया गया था, ये पांचवा युद्धाभ्यास था। ओके, अगला है अपना प्यार का पौधा अभियान। ये अभियान जल जीवन हरियाली बिहार सरकार द्वारा वृक्षारोपण के लिए एक अभियान चलाया जाता है पहले से ही, जल जीवन हरियाली अभियान। इस अभियान के तहत प्यार का पौधा अभियान, अ प्लांट ऑफ लव, जो कैंपेन शुरू किया गया था, ये बिहार सरकार द्वारा शुरू किया गया। जल जीवन हरियाली अभियान के तहत ही ये अभियान शुरू किया गया है। इसमें रिश्तेदारों को अपने एक पौधा यानी कि एक प्लांट सैपलिंग गिफ्ट करने के लिए सरकार द्वारा बोला गया कि आप उपहार स्वरूप अपने मित्रजनों को, अपने संबंधी जनों को एक पौधा प्रदान करें। क्लियर, तो ये प्यार का पौधा अभियान चलाया गया था बिहार सरकार द्वारा। जल जीवन हरियाली अभियान भी बिहार सरकार द्वारा चलाया जा रहा है। क्लियर, अगला है ऑपरेशन नमस्ते। ऑपरेशन नमस्ते भारतीय थल सेना द्वारा कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए चलाया गया है। क्लियर, कोविड नाइन्टीन जो पेंडेमिक है उसके निपटने के लिए ये Indian navy sorry Indian army भारतीय थल सेना द्वारा चलाया गया है कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए। ठीक है, मनोज मुकुंद नरवणे, मनोज मुकुंद नरवणे कौन है इस समय? अपने थल सेना के अध्यक्ष हैं, ठीक है, इंडियन आर्मी के अध्यक्ष। ठीक है, तो जो सेना प्रमुख हैं अपने मनोज मुकुंद नरवणे, सॉरी मनोज मुकुंद नरवणे भारतीय थल सेना के प्रमुख हैं इस समय पे। क्लियर, अध्यक्ष नहीं, प्रमुख, जो भारतीय सेना के चीफ कमांडिंग ऑफिसर हैं वो है मुकुंद मनो सॉरी मनोज मुकुंद नरवणे। इनके द्वारा ये इनके डायरेक्शन में कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए ऑपरेशन नमस्ते चलाया गया है। ओके, अगला है अपना Vande Bharat mission. Vande Bharat mission important है क्योंकि इस तरह के मिशन कई बार परीक्षाओं में आए हैं, आपको दिमाग में याद रखना है। कोविड नाइन्टीन के कारण जो कुछ भारतीय विदेशों में फंस गए थे उनको स्वदेश लाने के लिए चौंसठ उड़ानें भारतीय सरकार द्वारा चालू की गई थी, जिसमें विदेशी आ, मतलब कि विदेश में फंसे भारतीयों को वापस लाया जाना था। क्लियर। तो इस अभियान का नाम क्या दिया गया था? Vande Bharat mission. Point clear. अगला है अपना जो डिस्कशन का बिंदु रहेगा वो इन्हीं संबंध में अभ्यास और अभियानों के एक और लेक्चर हम लेंगे। इसमें और भी यदि आपको कुछ क्वेरी हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा, सुझाव आप अपने कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और ऐसे ही वीडियोस के लिए, अन्य विषयों के लिए इस चैनल के अन्य प्लेलिस्ट में आप जाके देख सकते हैं। धन्यवाद।